सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए। मैंने अब Instagram पर भी अपना अकाउंट बना लिया है, loveneeshsirkiclass underscore double two. आप यहाँ पर भी इसको फॉलो करके हमारे लेटेस्ट और अपडेटेड वीडियोस देख सकते हैं।
Hello and welcome to loveneesh sir ki class. This is Directorate of Education GNCT of Delhi's worksheet, worksheetno.64, and it is for class 6 to 8 students. और ये बेस है एक ऐसी इंफॉर्मेशन पर जो कि आजकल की जो हमारी कंडीशंस चल रही हैं उस पर बिल्कुल परफेक्ट बैठती है। तो क्या है, let's go and understand with me. During the lockdown, Pinku's grandfather finds that Pinku is no longer interested in games but instead watches cartoons on televisions all the day. तो देखिए, इस लॉकडाउन के दौरान पिंकू के ग्रैंडफादर ने ये देखा कि पिंकू बिल्कुल भी गेम्स में इंटरेस्ट नहीं लेता, बल्कि वो सारे दिन टेलीविज़न पर कार्टून देखता रहता है। तो उसके जो दादाजी हैं वो बोलते हैं कि Pinku, don't you like play games? तो पिंकू को वो कहते हैं कि क्या तुम्हें गेम्स बिल्कुल पसंद नहीं है? तो फिर पिंकू क्या कहता है? पिंकू कहता है कि दादाजी, I want to go out for playing but no one can play out during this pandemic. दादाजी, मैं खेलना तो चाहता हूँ, लेकिन इस समय बाहर जाकर इस महामारी के कारण कोई भी बाहर खेल नहीं सकता। Then Dadaji sat near Pinku and told him watching TV for long hours has a bad effect on our eyes, while playing games has many benefits. These are, दादाजी कहते हैं उसके पास प्यार से बैठे और उन्होंने कहा ठीक है आप टीवी देखो, लेकिन आपको पता है कि लॉन्ग आवर्स तक वॉचिंग टीवी यानी टीवी देखने से हमारी आईज पर बहुत बैड इफेक्ट पड़ता है और हमारी जो आईज हैं बहुत कमज़ोर हो जाती हैं और हमें स्पेक्ट्स लग जाती हैं। तो उन्होंने बताया कि लेकिन ये जो गेम्स अगर हम खेलेंगे तो उसके तो बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। वो बेनिफिट्स क्या-क्या हैं? कॉन्फिडेंस इंक्रीज, हमारा कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है जब हम किसी गेम को खेलते हैं और जीतते हैं। उसके अलावा लर्न डिसिप्लिन, जब हम गेम खेलते हैं तो हम रूल्स भी फॉलो करते हैं, that means हम डिसिप्लिन को फॉलो कर रहे हैं। फिर ये कीप्स आवर बॉडी फिट, ये हमारी बॉडी को भी फिट रखता है, क्योंकि जैसे ज-, जब भी हम खेलते हैं तो इससे हमारी पूरी बॉडी की एक्सरसाइज होती है। फिर इंक्रीज आर कंसंट्रेशन, और हमारी कंसंट्रेशन भी इंक्रीज होती है। कैसे इंक्रीज होती है? जब भी हम कोई गेम खेलते हैं तो बहुत कंसंट्रेशन लगा लगा के उसमें ये सोचते हैं कि हम जीतें कैसे, तो इससे हमारी कंसंट्रेशन इंक्रीज होती है। फिर we learn to cooperate with each other, और हम एक दूसरे से कॉपरेट करना भी सीख जाते हैं, क्योंकि जब हम गेम खेलते हैं तो ये थोड़ी कि हम रोने लग जाते हैं बार बार, हम दूसरों का साथ भी देते हैं। फिर लास्ट में है कि लर्न टीम वर्क, और कई गेम ऐसे भी होते हैं जिसमें हम टीम बना के खेलते हैं तो हमें टीम वर्क भी करना आता है। फिर यहाँ पर एक क्वेश्चन दे रखा है, let us identify which of the following games we can play at home, write yes और no in the blank space. तो यहाँ पर कुछ पिक्चर्स शो कर रखी हैं आपको, तो देखें कौन कौन सी पिक्चर्स है। जैसे पहला है फुटबॉल, फुटबॉल हम घर में खेल सकते हैं, नो। फिर उसके बाद है लूडो, लूडो को हम घर में खेल सकते हैं, is it indoor game? Yes. Skipping, skipping हम इंडोर कर सकते हैं, यस। उसके बाद चेस है, चेस को हम इंडोर में कर सकते हैं, यस। और फिर एक और पिक्चर है क्रिकेट, क्या क्रिकेट इंडोर हो सकता है? नो। उसके बाद एक और क्वेश्चन लिखा है कि write the names of your favourite indoor games. अब Indoor Games तो बहुत अच्छी होती हैं और बहुत मज़ेदार भी होती हैं, तो यहाँ पर हम कुछ सजेशन दे रहे हैं, लेकिन आपको अगर अपना आंसर आता है तो आप अपना आंसर भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो सजेशन दी है वो है ludo, hide and seek, carrom board, chess etcetera. और आप जो आप गेम आपको आप खेलते हो इंडोर के अंदर वो भी आप इसमें लिख सकते हैं। तो देखा आपने कि किस तरह से इस worksheet के जरिए हमें ये समझ में आया कि हमें लॉन्ग आवर्स तक टीवी को नहीं देखना चाहिए, क्योंकि इसको देखने से हमारी आईज पर बैड इफेक्ट पड़ता है, हमारी हेल्थ पर भी बैड इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि सारे दिन हम बैठे रहेंगे, खाना खाते रहेंगे। और अभी हमने कल की worksheet में साइंस में जो ये पढ़ा था कि फैट हमारे जो है इकट्ठा होती रहती है, जो कि अच्छी बात नहीं है। तो इसलिए आप सबसे भी यही रिक्वेस्ट है कि आप थोड़ी देर मोबाइल और टीवी देख के अपना एंटरटेनमेंट ज़रूर करें, फिर आप पढ़ाई करें और आप Indoor Games भी खेलें ताकि आपकी बॉडी भी फिट रहे और जो इसके सारे बेनिफिट्स हैं वो आपको मिलें। तो now that's all for this worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ही ज़्यादा शेयर कीजिए। और मेरे साथ खेल-खेल में इसी तरह worksheet को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर ज़रूर ज़रूर पढ़ते रहिए। Thank you very much.